सभी किसान साथियों एवं बुजुर्गों को हमारा नमस्कार। किसान भाइयों, आज हम आ पहुंचे हैं आगरा में। आगरा में यहाँ पे आए हुए हैं और जैसे कि आप देख रहे होंगे मल्टी क्रॉपिंग सिस्टम है यहाँ पे। साथ में इन्होंने लहसुन की भी खेती की है और साथ में इनका केले का भी कारोबार है। काफ़ी ज़बरदस्त फसल है और काफ़ी अच्छा रिस्पांस कर रही है फसल। आज ये सर हैं, इनसे हम शुरू से अंत तक दोनों फसलों के बारे में बात करेंगे और जानकारी लेंगे इनसे कि अगर कोई हमारा किसान है केले में लहसुन की फसल करना चाहता है या कोई और मल्टी क्रॉपिंग सिस्टम करना चाहता है तो क्या लाभ हो सकता है या नहीं हो सकता है, जीरो से जानकारी लेंगे। जानकारी लेने से पहले इनका एक छोटा सा परिचय जानेंगे, ये कहाँ से हैं, कैसे पहले क्या करते थे, उसके बारे में जानेंगे। नमस्कार सर, हमारे यूट्यूब चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। सामने से जो किसान भाई आपको देखेंगे उनको एक अपना छोटा सा परिचय दीजिए हमारे किसान भाइयों को।
जी जी सर, ऐसा है, हम जिला आगरे के रहने वाले हैं और हमने शुरू से नौकरी की है।
जी बताइए अपने बारे में। जी जी, नौकरी आप कहाँ करते थे ये किसान भाइयों को?
नौकरी जैसे हमने दिल्ली अट्ठाईस साल नौकरी की, उसके बाद चार साल हम यू एस से नौकरी करके आए।
जी, आप यू एस में नौकरी करके आके फार्मिंग कर रहे हैं, खेती कर रहे हैं।
जी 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 हम्म जी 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 हम्म
जी, यू एस गए थे आप। जी, तो आ, कुछ अपनी फसल के बारे में बताइए, जैसे हमारे किसान भाई जो हैं वो सीखें आपसे कुछ, क्योंकि लोग जो है ना खेती को इतना बुरा मानते हैं कि आना ही नहीं चाहते हैं खेती में।
नहीं, खेती में ऐसा है ना, हमने जैसे केले की शुरुआत की तो सबसे पहले खेती को प्लान कराया।
जी जी,
प्लान करा के उसके अंदर एक बीघे में दो ट्रॉली घूरे की भरी।
घूरे की खाद मतलब गोबर की खाद जो होती है वो सड़ी हुई खाद आप इसमें डलवाया।
जी जी जी। तो उसके बाद हमने जुताई करके अच्छी तरह फिर केले का हमने रोपा लगाया।
जी, उसके बाद जी जी, केले का रोपा लगाने की बात हम करते हैं। केले का पौधा जो है लगता कब है ये हमारे किसान भाइयों को बताइए।
जुलाई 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 के महीने में।
जुलाई के महीने में आपने केले का पौधा लगाया।
जी।
खाद वगैरह का क्या सिस्टम होता है?
खाद वगैरह का ऐसा है, जैसे खाद प्रति पौधे में बीस ग्राम शुरू में लगाई जाती है, ठीक है जी।
जी जी
और पौधा बड़ा होने पर थोड़ी खाद बढ़ा दी जाती है।
जी, जैसे अगर हमारा कोई किसान है वो एक बीघे में केले की खेती करना चाहता है तो पहले तो ये बताइए एक बीघे में कितना पौधा लगेगा?
एक बीघे में तीन से पौधा लगेगा।
तीन सौ पौधा एक बीघे में लगाएंगे। अच्छा, ये जानना चाहते हैं हम पौधे से पौधे की दूरी क्या होगी और लाइन से लाइन की क्या दूरी होगी?
पौधे की दूरी पाँच बाई सात पर लगेगा ये।
पाँच बाई सात पे।
जी,
जी, आ, उसकी जो ना, ला, नाली से नाली की दूरी होगी
पाँच बाई सात होगी ना,
और पौधे की पौधे की दूरी
पाँच बाई सात होगी दोनों की, दोनों।
दोनों की सेम होगी। अच्छा, दोनों की जो हम आ, साइज रखेंगे वो सेम ही रखेंगे।
हाँ, सेम ही रखेंगे।
जी, पौधा लगा दिया आपने जुलाई में, जुलाई की बात आप कर रहे हैं, उसके बाद में इसमें कौन कौन सी बीमारियों का जो प्रकोप होता है वो हमारे किसान भाइयों को बताइए।
जी जी जी। जैसे हमने इनमें दवाइयाँ भी लगाई, दवाइयाँ लगाई, दवाइयों से सक्सेस रहे।
जी जी, दवाइयाँ जो आप यूज करते हैं वो ऑर्गेनिक लेवल पे करते हैं या केमिकल बेस्ड जो है?
केमिकल वेस्ट पे।
केमिकल बेस्ड पे ही सक्सेस है, ऑर्गेनिक में हम करेंगे अगर तो नहीं इसमें सक्सेस।
नहीं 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 नहीं, अपनी मर्जी से नहीं होगा।
जी, अपनी मर्जी से जो है नहीं हम इसको कर सकते हैं।
फिर उसके बाद हमने विचार लगाया कि हमारी ये सात फुट जगह में केला रखा हुआ है सात बाई पाँच पर, तो हमने ये ज़मीन हमारी खाली रह जाएगी, तो इसलिए हमने इनमें लहसुन का रोपा लगाया
जी जी। मतलब आपने अभी तक कितने बीघे में केले की फसल की है?
चौदह बीघे में। जी
और चौदह बीघे के साथ में आपने लहसुन लगाया है।
जी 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 लहसुन लगाया हुआ है।
चौदह बीघे में हम मान के चलें जो केले के बीच का जो डिस्टेंस होता है उसमें आपने पूरे में लहसुन की खेती की है।
जैसे हमारी सात फुट जगह, सात फुट जगह में हमने चार फुट बीच में जगह घेरी, डेढ़ डेढ़ फुट जगह केला को छोड़ दी हमने, तो चार फुट में हमने लहसुन रख दिया।
जी जी जी। मतलब आपने जमीन को थोड़ा सा भी नहीं छोड़ा, उसका भी यूज किया।
नहीं जी नहीं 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 ज़मीन हमारी कोई खाली नहीं है, एक एक इंच जगह घिरी हुई है हमारी सब।
जी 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 जी। लेकिन सबसे बड़ी बात घूम फिर के ये आती है, केला आपने लगा दिया, बड़ा ट्रैक्टर इसमें घुसेगा नहीं, तो आप कैसे मतलब इसमें कैसे यूज करते हैं, क्या करते हैं?
नहीं तो केला लगाने के बाद जब हमने लहसुन की सोचा तो हम पावर वीडर खरीद के लाए
जी। पावर बीडर आपने खरीदा है, पावर टिलर, उसी से आप मतलब
जी, उसी से हमने जुताई की
चौदह बीघे की जुताई पावर टिलर से,
बीस बीघे की, बीस बीघे कुछ पपीता भी रखा हुआ है हमने
मतलब पपीता भी रखा है, उसकी भी खेती जो है उसी से करते हैं और मल्टी क्रॉपिंग सिस्टम आप कर रहे हैं।
पावर वीडर से जी।
जी। जो आपने लहसुन बोया है, लहसुन जो आपने यहाँ पे लगाया, कितना चौदह बीघे का जैसे आप बता रहे हैं, कितना मतलब इसमें लहसुन लग गया होगा?
तीन क्विंटल, तीन क्विंटल
तीन क्विंटल जो है लहसुन लगा। इसमें खाद वगैरह का क्या प्रयोग करते हैं हमारे किसान भाइयों को बताइए?
खाद वगैरह पर एक बीघे में एक बोरी डाई।
एक बीघे में एक बोरी डाई डाके आप जो है इसकी बुआई करते हैं।
हाँ जी,
बुआई कर दिए, तैयारी हो गई, ज़्यादा दिन की फसल तो नहीं, मुझे लगता है तीन महीने की फसल होगी,
हाँ चार महीने की मान लो जी।
चार महीने की फसल है। हम चौदह बीघे की बहुत बड़ी बात नहीं करेंगे। अगर हमारा किसान जो है एक बीघे में कोई केला लगाता है, उसके साथ मल्टी क्रॉपिंग सिस्टम करके लहसुन लगाता है, तो वो लहसुन से सबसे पहले कितना पैसा कमा सकता है वो?
लहसुन से वो एक बीघे में कम से कम पंद्रह हज़ार रुपये कमा सकता है।
मतलब एक बीघे में वो लहसुन से पंद्रह हजार रुपए कमा सकता है, और उसी के साथ में हमारी केले की फसल है, वो जबरदस्त फसल है, तो वो केले से कितना कमा सकता है अगर रेट अच्छा है तो?
केले से जैसे कच्चा केला जो है उसे रेट सही मिल गया तो सोलह रुपये किलो में आम जा रहा है। ठीक है
हम सोलह की बात छोड़ दीजिए, हम दस की बात करते हैं, फिर भी वो कितना कमा लेगा? मैं मान के चलूं कि अस्सी नब्बे हजार, अस्सी नब्बे हजार वो कमा सकता है।
जी।
और लागत कितनी आ जाएगी टोटल, वो किसान भाइयों को थोड़ा मा...
लागत कोई खास नहीं है इसमें, थोड़ी घूरे की मात्रा ज़्यादा है, डाई वगैरह भी कोई ज़्यादा नहीं है।
जी जी।
सबसे बड़ी बात यह है कि पानी का प्रबंध होना चाहिए।
पानी की उचित व्यवस्था होना चाहिए, समय समय से देख रेख करनी है और टाइम टाइम से कैसे क्या डालना है, खादों का कैसे प्रयोग करना है, कब यूज करना है, वो सारी चीज़ें। अच्छा, कुछ हमारे युवा भाई हैं जो बीकॉम या बीए बीएससी करके फिर बाहर निकल जाते हैं दिल्ली मुंबई जॉब करने, तो आप तो एक्सपीरियंस वाले हैं, यूएस में भी नौकरी की है और यहाँ भी दिल्ली में अट्ठाईस साल आपने दिया है, तो क्या बाहर जाना उचित है या अपने खेत में आके फार्मिंग करना अच्छा है?
जी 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 वो सर हमें पसंद नहीं आया।
जी जी।
नौकरी नौकरी होती है, अपना अपने अपना बिजनेस है, अपना ही बिजनेस है।
मतलब अपना बिजनेस अपना बिजनेस होता है। अगर हमारा कोई युवा है वो अगर खेती में आना चाहता है और आपसे सलाह लेना चाहता है तो क्या आपको कॉल करके सलाह ले सकता है?
जी हाँ जी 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 जी,
आपको एनी टाइम कॉल कर सकता है?
नो प्रॉब्लम नो प्रॉब्लम
मतलब अगर हम डिस्प्ले पे नंबर दे देंगे तो कोई आपको समस्या नहीं है ना?
जी, नहीं कोई समस्या नहीं है, कोई भी कोई भी जानकारी ले सकते हैं, कोई बात ठीक है जी।
मतलब कोई किसान आपको कॉल करके जानकारी ले। जी, अब हम बात करेंगे चौदह बीघे की। चौदह बीघे में आपका लहसुन है और साथ में केला है।
जी
आप कितने का टर्नओवर कर लेते हैं एक साल में टोटल दोनों मिला के?
देखो, एक साल के अंदर कम से कम इसमें हमें बीस लाख रुपए कमाना है।
मतलब आपका टारगेट होता है बीस लाख रुपए कमाना, बीस से कम नहीं कमाना, ऊपर भले चले जाएं।
हाँ जी जी, इस तरीके से
मतलब इस तरीके से आप मेहनत करते हैं। और हमारे किसान भाइयों को क्या सुझाव देना चाहेंगे? किसान भाइयों को खेती के बारे में और क्या सलाह देना चाहेंगे?
हम किसान भाइयों से ये कहना चाहते हैं कि अपने काम में मेहनत करो, अच्छी तरह देख रेख करो, हर समय अपने फसल पर ध्यान रखो, तो इसमें कोई घाटा नहीं है।
जी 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 जी
और अपना काम करना ही चाहिए आदमी को।
जी। किसान भाइयों, जैसा कि अंकल जी की इतनी उम्र हो गई है, यू एस में इन्होंने जॉब किया, दिल्ली में जॉब किया, दिल्ली में अट्ठाईस साल इन्होंने दिया, यू एस में चार साल इन्होंने दिया और काफ़ी मेहनत करने के बाद ये फार्मिंग में आए। लोग फार्मिंग में नहीं आना चाहते हैं, लेकिन आप इनकी फार्मिंग का मेहनत देख रहे हैं, ज़बरदस्त सिस्टम इन्होंने किया है। लहसुन भी है, केला भी है और केले की फसल आप देखिए, मात्र मुझे लगता है छः महीने की फसल ये है और कितना तगड़ा ग्रोथ कर रही है। तो एक्सपीरियंस वाले हैं, आप इनसे जानकारी ले। किसान भाइयों, अगर ये मेरा टेक्निकल वीडियो आपको पसंद आया है तो मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, कमेंट करिए। मिल, मिलेंगे अगले कोई वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार और धन्यवाद।